इस क्वेश्चन में क्या बोलता है कि x to the power four minus eight x cube plus eighteen x square minus eight x plus two का वैल्यू चाहिए और x का वैल्यू क्या है टू प्लस रूट थ्री। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है ना तो हमें क्या करना है, एक पॉलिनोमियल बनाना है जिसमें स्क्वायर रूट ये सब नहीं होगा। क्या हम बोल पाएंगे x माइनस टू का वैल्यू रूट थ्री है, स्क्वायर कर देते हैं तो x माइनस टू का स्क्वायर जो है ये थ्री हो जाएगा। कहने का मतलब कि x square minus four x plus four का वैल्यू थ्री है, तो दोस्त x square minus four x plus one जो है ये जीरो हो जाएगा। अगर कहीं भी x square minus four x plus one दिखे इसको हम जीरो लिख देंगे। हमें किसका वैल्यू चाहिए तो क्वेश्चन में दिखेगा कि भाई मेरे हमें जो वैल्यू चाहिए वो चाहिए x to the power four minus eight x cube plus eighteen x square minus eight x plus two का। ये जो पॉलिनोमियल है, देखिए क्या करना है कि इसको आप ना x square minus four x plus one से डिवाइड करो। मान लीजिए डिवाइड करने के बाद यहाँ पे कोसेंट आया क्यू एक्स, नीचे कुछ रिमाइंडर आएगा आर एक्स, तो क्या हम ऐसे लिख पाएंगे इसको? अच्छा, ये चीज़ें आप ध्यान से समझने का कोशिश कीजिएगा कि इसको नाम रख लेते हैं ना पी एक्स। तो यहाँ पे जो पी एक्स का वैल्यू है जो हमें निकालना है, ये क्या दोस्त q x into x square minus four x plus one के साथ रिमाइंडर है क्या? आप बोलेंगे कि हाँ भैया रिमाइंडर तो है, लेकिन क्या इस x square minus four x plus one का वैल्यू जीरो है? बोलेंगे हाँ अरे जीरो तो है। तो जीरो को क्यू एक्स से मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा जीरो, तो आंसर सीधे आ जाएगा रिमाइंडर। तो हमें यही करना है ना कि गिवन पॉलिनोमियल को x square minus four x plus one से डिवाइड करना है और चेक करना है रिमाइंडर क्या आता है, जो रिमाइंडर होगा वही आंसर होगा। तो एक मेथड है कि आप डायरेक्टली ऐसे डिवाइड कर लीजिए, दूसरा मेथड है कि एक ही लाइन में डिवाइड कर लेते हैं। और चलिए हम आपको बताते हैं कि आप एक ही लाइन में कैसे डिवाइड कर पाएंगे। Eight eighteen x square minus eight x plus two, हम x to the power two minus four x plus one से डिवाइड करने वाले हैं। तो आप ध्यान से देखिए x to the power four कैसे आएगा, जब इस एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब x to the power four sort out हो गया। इसके बाद क्या बचा, माइनस का एट एक्स क्यूब। ये एक्स स्क्वायर अभी माइनस फोर एक्स से मल्टीप्लाई होके माइनस का फोर एक्स क्यूब फॉर्म करेगा, माइनस फोर एक्स क्यूब और मिसिंग है। अगर हमने यहाँ पे माइनस फोर एक्स लिख दिया, ए माइनस फोर एक्स इस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई होके कितना बनाएगा, फिर से minus four x cube, minus का फोर एक्स क्यूब माइनस का फोर एक्स क्यूब मिलके माइनस का एट एक्स क्यूब हो गया। तो अभी आप देख पा रहे हैं ये दोनों चीज़ें जो है बैलेंस हो गई है।
नेक्स्ट जो है एक्स स्क्वायर के चक्कर में हम लोग हैं। अगर अभी देखें तो यहाँ से एक एक्स स्क्वायर आया है, माइनस फोर एक्स और माइनस फोर एक्स मिलके सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आया है, दोनों मिलके सेवनटीन एक्स स्क्वायर बन गया। हमें और कितना चाहिए, eighteen x square. Eighteen x square के लिए अगर हम इधर वन लिखेंगे, ए वन इस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई होकर एक और एक्स स्क्वायर बना लेगा, सिक्सटीन सेवनटीन एटीन, एक्स स्क्वायर का भी काम हो गया। तो आप देख पा रहे हैं इतना लिख के ना हमने फर्स्ट तीनों को बैलेंस कर लिया। एक बार जब ये तीनों बैलेंस हो गया है तो बाकी का जो चीज़ है वो देख लेंगे। जैसे माइनस एट एक्स, देखो माइनस फोर एक्स इधर से मल्टीप्लाई होकर माइनस फोर एक्स फॉर्म करेगा और ए माइनस फोर एक्स यहाँ से मल्टीप्लाई होकर माइनस फोर एक्स फॉर्म करेगा। माइनस फोर एक्स और माइनस फोर एक्स कितना रहा, माइनस एट एक्स। आप ऐसा समझिए कि यहाँ माइनस एट एक्स ना होके माइनस टेन एक्स होता, ये दोनों मिलके तो माइनस एट एक्स ही फॉर्म कर रहे हैं, तो अलग से आपको माइनस का टू एक्स लिखना पड़ता, लेकिन ऐसा सीन तो है नहीं, बस हम आपको समझाना चाहते थे। तो यहाँ पे माइनस एट एक्स है, तो क्या माइनस एट एक्स तक बैलेंस हो गया? आप बोलेंगे बिल्कुल बैलेंस हो गया। फिर बचा क्या, केवल कांस्टेंट वाला टर्म। तो राइट है लेफ्ट हैंड साइड में कांस्टेंट टू है, यहाँ पे कांस्टेंट वन है, क्योंकि वन एंड वन मिलके तो वन ही होगा। एक बच गया तो एक हमने लिख दिया, क्या आ गया, ये तो जीरो है, जीरो इंटू जीरो जीरो, तो जीरो प्लस वन आंसर आ गया है वन। तो उम्मीद है ये चीज़ें आप समझ पाए होंगे कि कैसे आंसर आया है। अगर आप ऐसे डिवाइड कर पाए तो बहुत ही अच्छी बात है, आपका टाइम बच जाएगा, अदरवाइज लॉन्ग डिवीजन तो है ही। फिर भी अगर कोई समस्या रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ ले, बेझिझक, बिना कोई टेंशन के।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।